मुल्क भर में कोरोना के वार जारी, मजीद 8 मरीज दम तोड़ गए। मजमूई अमवात 6,507 हो गई। NCOC के मुताबिक 24 घंटों में 553 नए केसेस रिपोर्ट। मरीजों की मजमूई तादाद 3,14,784 तक जा पहुंची। गुज़श्ता रोज़ सबसे ज़्यादा 35,071 कोरोना टेस्ट किए गए। कोरोना का शिकार अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इलाज के लिए वॉल्टर रीड अस्पताल मुंतकिल, आइंदा चंद रोज़ अस्पताल में गुजारेंगे। व्हाइट हाउस हुक्काम का कहना है अमरीकी सदर बुखार और शदीद थकान का शिकार है, एंटीबॉडीज इंजेक्शन लगाया गया है। वीडियो पैगाम में अमरीकी सदर ने कहा कि वो और मेलानिया बेहतर महसूस कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबी मुहिम भी मुअत्तल कर दी। ऑरलैंडो में इंतखाबी रैली मनसूख। सदर ट्रंप का कोरोना टेस्ट मुस्बत आने के बाद अमरीकी स्टॉक मार्केट में मंदी। आलमी सतह पर खाम तेल की कीमत में 5% कमी। ब्रेंट ऑयल की कीमत $2.5 कमी के साथ $38.88 हो गई। कराची में कोरोना केसेस में बतदरीज इजाफा। जिला कोरंगी के मुख्तलिफ इलाकों में मुकम्मल लॉकडाउन। कराची के निजी दफातर में भी कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़ने लगी। गुज़श्ता रोज़ कराची में SOPs की खिलाफ वर्जी पर 6 शादी हॉल और 103 रेस्टोरेंट बंद किए गए। कराची में लीगी रहनुमा निहाल हाशमी और बेटों का सऊदाबाद थाने में पुलिस एहलकारों से झगड़ा। SSP का कहना है नसीर हाशमी का किसी से झगड़ा हुआ, पुलिस पहुंची तो बदतमीजी की, थाने लाए तो एहलकारों को थप्पड़ मारे और वर्दी फाड़ दी। SHO की मुद्दत में मुकदमा दर्ज। ज़ेर हिरासत निहाल हाशमी और दोनों बेटों को आज अदालत में पेश किया जाएगा।
अहलिया निहाल हाशमी का पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद करने का इल्ज़ाम। डॉक्टर निशात हाशमी कहती हैं, पुलिस तशद्दुद से मुझे मुख्तलिफ चोटें आईं। निहाल हाशमी बोले, एहलकारों पर तशद्दुद वाली वीडियो मुकम्मल नहीं। वीडियो तब बनाई गई जब बेटे अपनी मां को बचाने आए। बेटी आयशा हाशमी का कहना है, किसी और की लड़ाई में हमें घसीटा गया। सादा लिबास SHO ने भाई पर तशद्दुद किया, फैमिली से बदतमीजी की। हुकूमत ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। जुल्म, ज्यादती और नाइंसाफी अब मजीद नहीं चल सकती। Rana Sanaullah की मीडिया से गुफ्तगू। मजीद बोले कि imran khan ने ऑपोजिशन को क्या एक्सपोज करना है, अब ये खुद एक्सपोज होंगे। मुनशियात बरामदगी केस में Rana Sanaullah पर आज भी फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। जज शाकिर हुसैन की रुखसत के बायस समाअत मुलतवी। नून लीग का PDM platform से पहले अकेले मैदान सजाने का फैसला। आज लाहौर में जलसा होगा। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के खिलाफ रीगल चौक पर पावर शो होगा। पंजाब हुकूमत का ऑपोजिशन को धरने और जलसों की मशरूत इजाज़त देने का फैसला। आईन व कानून के दायरे में एहतजाजी सरगर्मियों की इजाज़त होगी। स्ट्रीट क्रिमिनल बेलगाम। नाजिमाबाद में शहरी की हाजिर दिमागी ने वारदात नाकाम बना दी। मुल्जिमान को देखते ही दरवाज़ा बंद कर दिया। मुल्जिमान ने शहरी को डराने के लिए पिस्तौल भी तान ली। CCTV footage 92 news ने हासिल कर ली। मुसलमानों के लिए बड़ी खबर। सऊदी अरब ने 1 नवंबर से उम्रे के लिए बैरून मुल्क से लोगों को आने की इजाज़त दी थी। 4 अक्टूबर से मजहबी मकामात ज़ायरीन के लिए खोलने का भी ऐलान। पहले मरहले में सऊदी अरब में मुकीम मुसलमान उम्रा अदा कर सकेंगे। कोरोना दुनिया भर में 10,32,000 जानें ले गया। मुतासरीन की तादाद 3 करोड़ 47 लाख से तजावुज़ कर गई। भारत में गुज़श्ता 24 घंटों में 1069 मरीज चल बसे, हलाकतें 1 लाख से बढ़ गई। अमरीका में मजीद 8,325 अमवात, मजमूई तादाद 2,13,000 हो गई। ब्राज़ील में मजीद 664 अफराद लुक़माए अजल बन गए।
साबिक बादशाह से DNA match होने पर बेल्जियम अदालत ने खातून को शहजादी का खिताब दे दिया। आर्टिस्ट डील फैनी बॉयल को 7 साला कानूनी जंग के बाद सरकारी तौर पर शहजादी का खिताब मिला। शाह अल्बर्ट तवील अरसे तक बॉयल के शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ के दावे की नफ़ी करते रहे। नेशनल T20 में दिलचस्प मुकाबले जारी। इवेंट में आज भी 2 मैचेस खेले जाएंगे। दोपहर 3 बजे नॉर्दर्न की टीम का मुकाबला सेंट्रल पंजाब से होगा। शाम 7:30 बजे खैबर पख्तूनख्वा और सदर्न पंजाब की टीमें मद्दे MUQABIL होंगी। गुज़श्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा ने बलोचिस्तान को और सिंध ने सेंट्रल पंजाब को 7 विकेटों से शिकस्त दी। पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बॉक्सिंग मेला आज इस्लामाबाद में सजेगा। एशियन बॉक्सिंग फेडरेशन की टाइटल फाइट भी होगी। पाकिस्तानी बॉक्सर उस्मान वजीर इन एक्शन होंगे। पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आमिर खान का कहना है, पाकिस्तान में बॉक्सिंग लाने का वादा पूरा कर दिया, अब तसलसल के साथ बॉक्सिंग करवाएंगे।